यूट्यूब पर बनाने का प्रयास कर रहा हूँ क्योंकि मेरे ये वीडियो कई लोगों तक पहुँचे, ये मेरी सोच है कि मैं जो सोचता हूँ या chemistry में जानता हूँ उस दूर सब तक सब सब तक पहुँचने का यही रास्ता है। तो आप भी यदि आप पहले कंपटीशन एग्ज़ाम को क्रैक करना चाहते हैं तो किताब पढ़ना पहले स्टार्ट करें और ज़्यादा से ज़्यादा उस पर समय दें। यही मेरी मेरे तरफ से सुझाव है और जो आपको अच्छा लगे वो आप करेंगे ही करेंगे। मेरा सुझाव आपके लिए नथिंग हो सकता है, लेकिन ये मेरा सोच है। चलिए इन्हीं बातों के साथ स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ये रहा, निम्नलिखित में से कौन सा साबुन का झाग देने का गुण बढ़ाता है? ये मेरी मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन यानी रटा रटाया बात है, तो आपको याद रखना है कि सोडियम रोजिनेट, इसको मिलाने से साबुन में झाग देने की क्वालिटी बढ़ जाती है। ठीक है, तो ये मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन आपके दिमाग में मेमोराइज हो जाना चाहिए। हो गया तो ठीक, नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, क्योंकि कंसेप्ट तो है नहीं इसमें। साबुन में ग्लिसरॉल मिलाया जाता है। आप प्रश्न आपको बताया जा प्रश्न में आपको बताया जा रहा है कि साबुन में क्या मिलाया जाता है, ग्लिसरॉल मिलाया जाता है। तो ये क्यों मिलाया जाता है, इसका क्या कार्य है, यह कार्य करता है, किसका कार्य करता है? पूरक के समान जी नहीं, झाग बढ़ाने का नहीं, झाग बढ़ाने के लिए तो सोडियम रोजिनेट मिलाते हैं। साबुन को जल्दी सूखने से बचाने के लिए। अब साबुन से जल्दी सूखने का मतलब क्या है? तो साबुन जिसे आप लगा रहे हैं तो जल्दी सूख ना जाए, इसलिए उसमें हम क्या मिला देते हैं, ग्लिसरॉल, ताकि वो आपके त्वचा पर सब जगह फैल जाए अच्छे से और त्वचा रूखी ना हो, मॉइस्ट रहे, यानी मुलायम रहे, सॉफ्ट रहे। तो आपने एडवर्टाइज में भी देखा होगा ग्लिसरॉल युक्त सोप। अब क्या कंपनी का नाम है आप जानते होंगे। ठीक है, तो ग्लिसरॉल क्यों मिलाते हैं? ताकि जल्दी से तो साबुन सूखे ना। उसी तरह से जो शेविंग क्रीम है, दाढ़ी बनाने वाले जो क्रीम है, उसमें भी ग्लिसरॉल मिलाया जाता है, नहीं तो जो फेन बन दाढ़ी में पोतते हैं वो सूख जाएगा, इसलिए उसमें ग्लिसरॉल मिलाया जाता है। अच्छा हाँ, ग्लिसरॉल का केमिकल फार्मूला भी कभी कभी पूछता है, मॉलिक्यूलर फार्मूला, रासायनिक सूत्र। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखें ग्लिसरॉल का रासायनिक सूत्र क्या है। इंपॉर्टेंट प्रश्न होता है, ये दो बार आ चुका है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा बर्तन धोने के द्रव अपमार्जक के रूप में प्रयोग होता है? डिश वॉश के रूप में आजकल क्या होता है, लिक्विड डिटर्जेंट यूज होते हैं, यानी वो भी डिटर्जेंट होते हैं जो डिश वॉश होते हैं। तो इसमें चार ऑप्शन है, चार में से कौन सा यूज होता है? तो मैं बता दूं पहले कि देखिए इसमें जो लॉरिल सल्फेट है, यानी इस पर देखिए सल्फेट में सल्फाइट है, इसमें देखिए सल्फाइट में एस ओ थ्री दिख रहा है, लेकिन ये टोटल चार ओ है, यानी सल्फेट है, सोडियम लॉरिल सल्फेट। ये क्या है, निगेटिव है। क्यों है? क्योंकि देखिए सल्फर के ऊपर, ऑक्सीजन के ऊपर क्या दिख रहा है, निगेटिव, तो ये क्या है, निगेटिव टाइप का डिटर्जेंट है, ये तो काउंटर आयन हो गया। दूसरा देखिए, दूसरे में कोई चार्ज नहीं है, ये क्या है, नॉन आयनिक डिटर्जेंट है, यानी अनआयनिक डिटर्जेंट है। अब इसका नाम आपको खोजना है एनसीईआरटी बुक्स में। अगला है, ये देखिए, ये भी न एनायनिक है, ऋण है ना, सब ऑक्सीजन पे क्या ऋण है, तो ये भी क्या है, नेगेटिव आयन का नेगेटिव डिटर्जेंट है, यानी एनायनिक है, ये भी एनायनिक है, और जबकि ये नॉन आयनिक है। चौथा क्या है, धनायन, यानी इस पे देखिए ये प्लस चार्ज है और इसका बहुत फेमस है ये चौथा। लेकिन पहले मैं आंसर बता दूं कि ये दूसरा ऑप्शन क्या होगा, डिश वॉश लिक्विड डिटर्जेंट के रूप में यूज होता है, यानी बर्तन धोने के रूप में ये वाला डिटर्जेंट क्या होता है, यूज होता है। अब मैं चौथे की बात कर रहा हूँ। चौथा जो है बहुत इंपॉर्टेंट है कि धनायनिक डिटर्जेंट कौन है, तो ये ट्राई मेथिल एक दो तीन tri methyl cetyl cetyl trimethyl ammonium bromide, cetyl trimethyl ammonium bromide, ये धनायनिक डिटर्जेंट में कई बार प्रश्न पूछ चुका है UP PGT के वी एस में, और हालांकि बोर्ड में ये भी पूछा जा, जाता है नॉन आयनिक और कैटायनिक, ज़्यादातर ये पूछा है। अब कभी-कभी एनायनिक पूछता है, यानी जिसमें ऋणात्मक वाले हैं, तो ये सोडियम लॉरिल सल्फेट। ठीक, अगला प्रश्न, पॉलीएथाइलिन ग्लाइकॉल किस प्रकार के अपमार्जकों को बनाने के लिए प्रयुक्त होते हैं? अपमार्जक को chemistry के लैंग्वेज में क्या बोलते हैं? डिटर्जेंट। क्या बोलते हैं? डिटर्जेंट। अब इस डिटर्जेंट अभी आपने पढ़ा तीन तरह के होते हैं, नेगेटिव वाले यानी एनायनिक, धनात्मक वाले कैटायनिक, और जिस पर कोई चार्ज नहीं होता वो एनायनिक। तो ये पॉलीएथाइलिन ग्लाइकॉल किसके लिए यूज किए जाते हैं? एनायन, अनायनिक अपमार्जक बनाने में, अनायनिक। ठीक है, अनायनिक में इस पर कोई चार्ज यही कोई आवेश नहीं होता। ठीक है, अभी मैं धनायनिक का बताया, एन क्या बताया, सेटिल ट्राईमेथिल अमोनियम ब्रोमाइड, और ऋणायनिक का लॉर, सोडियम लॉरिल सल्फेट। ये तो साबुन कुछ ऐसे ही दे दिया है आपको भटकाने के लिए। ठीक है, अगला प्रश्न पंद्रहवां, निम्नलिखित में से कौन सा औषधों के शरीर में कार्य करने के लिए लक्ष्य अणु नहीं होता? ठीक है, यदि आपको हिंदी समझ में नहीं आया हो तो मैं इसके लिए इंग्लिश वर्जन भी ले लिया हूँ इसका। Which of the following is not a target molecule for drug function in body? तो इसका हिंदी क्या है कि शरीर में कार्य करने के लिए लक्ष्य अणु कौन इसमें नहीं है। तो ऑप्शन क्या है, कार्बोहाइड्रेट है, लिपिड है, विटामिन है, प्रोटीन है। तो आपको पता है कि विटामिन आपका टारगेट मॉलिक्यूल नहीं होता, लक्ष्य अणु क्या नहीं है, विटामिन्स। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, तीसरा। ठीक है, अगला सोलहवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा कथन एंजाइम संदमकों के लिए सत्य नहीं है? एंजाइम संदमकों मतलब एंजाइम इनहिबिटर के लिए सत्य नहीं है, सत्य नहीं है, ध्यान रखिएगा। एंजाइम की उत्प्रेरकी क्रिया को संदमित करते हैं, ये सत्य है।
क्रियाधार को बंधन बंधन से रोकते हैं, ये भी सत्य है। एंजाइम और संदमक के मध्य सामान्यतः एक प्रबल सहसंयोजक बंध बनाता है, यही क्या है, सत्य नहीं है, ये असत्य है। जबकि यहाँ पर क्या होता है, यदि सत्य होता तो क्या होता है, हाइड्रोजन बंध होता है। ठीक है, यहाँ पर क्या है, प्रबल सहसंयोजक बंध दिया, यही क्या है, असत्य है। चौथा है, संदमक स्पर्धी और अस्पर्धी हो सकते हैं, ये सत्य है। तो ऑप्शन नंबर तीसरा क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीसरा क्या है, सत्य नहीं है इस प्रश्न के लिए। अगला सत्रहवां इंपॉर्टेंट, फिर से मैं बोलूँगा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा रसायन, ध्यान दीजिए रसायन, खाना पकाने के ताप पर, खाना पकाने के ताप पर खाद्य पदार्थों में मिठास लाने के लिए उपयोग किया जा सकता है और जो कैलोरी नहीं देता। जैसे डायबिटीज़ के पर्सन को क्या चाहिए, मिठास चाहिए लेकिन कैलोरी नहीं चाहिए। तो यहाँ पर तीन पॉइंट को नोट किया जाए, क्या क्या, खाना पकाने के ताप पर मिठास के लिए और कैलोरी नहीं देता है, मतलब वो खाना पकाने के ताप पर नष्ट न हो, मिठास भी दे और कैलोरी भी न दे, क्या तीनों क्वालिटी रखे हो। तो आपको पता है सुक्रोज यानी चीनी, ये मिठास भी देता है लेकिन कैलोरी भी देता है, तो ये शुगर के पर्सन के लिए अच्छा तो नहीं है। ग्लूकोज मिठास भी देता है, कैलोरी भी देता है, तो ये तो दोनों नहीं हो सकते। अब आती है एस्पार्टेम और सुक्रोलोज की। एस्पार्टेम मिठास देता है, ये चीनी से सौ गुना मीठा है, और सुक्रोज चीनी से छः सौ गुना मीठा है, यानी चीनी का एक चम्मच रहेगा तो एस्पार्टेम सौ, सॉरी एस्पार्टेम का एक चम्मच लेंगे और चीनी का सौ चम्मच लेंगे तब मिठास बराबर है। और इस तरह सुक्रोज इसका एक चम्मच और चीनी के छः सौ चम्मच के बराबर है। तो उसकी बात नहीं है, बात तो ये है कि कैलोरी न दें, तो ये दोनों कैलोरी नहीं देते। लेकिन ये इसमें एक अड़ंगा डाल दिया क्या कि खाने पकाने के ताप पर कौन मिठास देने के लिए यूज किया जाता है, तो सुक्रोलोज जो होता है वो गर्म करने पर नष्ट नहीं होता, जबकि स्पार्टेम गर्म करने पर नष्ट हो जाता है। यानी कोल्ड ड्रिंक के लिए तो स्पार्टेम ठीक है, लेकिन गर्म फूड, गर्म भोजन के लिए सुक्रोलोज सही है, क्योंकि वो गर्म करने पर नष्ट नहीं होता। ठीक है, और मीठा भी ज़्यादा है, छः सौ गुना मीठा है चीनी की तुलना में। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा यहाँ पर, सुक्रोलोज। ठीक है, अच्छा, सबसे फेमस जो डायबिटीज़ पर्सन के लिए क्या यूज़ किया जाता है, सैक्रीन। क्या यूज़ किया जाता है, सैक्रीन। ठीक है, एक मिनट, सैक्रीन जो है एक आर्टिफिशियल स्वीटनर है, ये ग्लूकोज, ये, ये क्या यूज किया जाता है किसके रूप में, आर्टिफिशियल स्वीटनर के रूप में। ये ग्लूको डायबिटीज़ पर्सन के रूप के रोगों, डायबिटीज़ पर्सन के लिए मिठास देने के लिए ये आर्टिफिशियल स्वीटनर यूज किया जाता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न, लास्ट प्रश्न है इस चैप्टर का भी और इस क्लास ट्वेल्थ के एनसीईआरटी के एग्जाम्पलर से भी।
निम्नलिखित में से कौन सा खाद्य पदार्थों की पौष्टिकता में वृद्धि नहीं करेगा? पौष्टिकता में वृद्धि कौन नहीं करता है भाई? खनिज लवण करता है, कृत्रिम मधुरक नहीं करता। यही क्या है, ये केवल मिठास पैदा देता है लेकिन पौष्टिकता यानी पोषक तत्व के रूप में काम नहीं करता। विटामिन तो करता है, एमिनो एसिड यानी प्रोटीन का एकलक ही करता है। तो ऑप्शन नंबर दूसरा कृत्रिम मधुरक, जिसको आर्टिफिशियल स्वीटनर बोलते हैं, ये पौष्टिक के रूप में काम नहीं करता, केवल ये झूठ मतलब ये मिठास देता है लेकिन पौष्टिक आहार के रूप में ये नहीं जाना जाता, याद रखना है। तो ये आठ प्रश्न के द्वारा यानी आठ प्रश्नों के बाद ये चैप्टर कंप्लीट हुआ। बुक में जितने एनसीईआरटी के एग्जाम्पलर से एमसीक्यू थे उतने कंप्लीट हुए। तो वीडियो कैसा लगा, वीडियो को आप अपना प्यार दिए, स्नेह दिए, उसके लिए आपको धन्यवाद। और यदि वीडियो आपके लिए उपयोगी है तो मुझे बहुत प्रसन्नता होगी। और आप से मैं सुझाव मांगा कि आप इसके बाद, इस सीरीज़ के बाद मैंने NEET के लिए बताया, जेई के लिए बताया और अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बताया, तो उनमें से आप किसको पहले प्रीफर करेंगे आप कमेंट बॉक्स में लिखें। तो दो तीन कमेंट आए हैं कि NEET के लिए बनाया जाए, तो यही प्रश्न।